हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आपके लिए फ्रेंड्स सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण जीके जीएस करंट अफेयर के टॉप मोस्ट क्वेश्चंस की सीरीज लेकर तैयार हैं, जो आपके हर एक कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए जरूरी है, चाहे फ्रेंड्स आप किसी भी सेंटर या स्टेट के एग्जाम की तैयारी क्यों ना करते हो। साथ ही फ्रेंड्स ये हमारी एग्जाम क्लासेस का शेड्यूल जिसके माध्यम से आप क्लासेस में पहुंच सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर रहेगा पिचानवे अठारह पंद्रह चौदह चौदह, इस पर आप अपना नंबर लिखकर भेज दीजिए ताकि फ्रेंड्स व्हाट्सअप के माध्यम से आपको सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन दिया जा सके। Y S P live class search करके क्लास में आ जाया करें ताकि आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के सेशन का पहला क्वेश्चन। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे अधिक गंधक का उत्पादन कहाँ होता है? जी हाँ दोस्तों, बताइएगा कि विश्व में सबसे अधिक गंधक का उत्पादन कहाँ होता है? तो आपका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर एक, यूएसए के अंदर सबसे अधिक गंधक का उत्पादन होता है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट है आपके लिए, भारत में किस शहर को साइबर सिटी के रूप में जाना जाता है? भारत में किस शहर को साइबर सिटी के रूप में जाना जाता है? आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक, गुरुग्राम को साइबर सिटी के रूप में जाना जाता है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए, भारतीय सड़क प्रणाली प्राणी का विश्व में स्थान। भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में स्थान है ऑप्शन नंबर बी दूसरा। ऑप्शन नंबर बी दूसरा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए, मोबाइल फोन का प्रयोग करने वाले लोगों की सर्वाधिक संख्या किस देश में है? दोस्तों आंसर कीजिएगा कि मोबाइल फोन का प्रयोग करने वाले लोगों की सर्वाधिक संख्या किस देश में है? तो मोबाइल फोन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं आपके भारत में। ये क्रेडिट आपके भारत को जाने लग रहा है कि भारत के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होता है, मोबाइल फ़ोनों का इस्तेमाल होता है। आपका friends option number D. Next है आपके लिए, आधुनिक मानव का प्रतिनिधि माना जाता है। आधुनिक मानव का प्रतिनिधि माना जाता है आपका बेटा ऑप्शन नंबर डी, क्रोगोमैनन को आधुनिक भारत का प्रतिनिधि मानव का यहाँ पर क्या माना जाता है, प्रतिनिधि माना जाता है। आपका friends Cro Magnon correct answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, पिग्मी का निवास क्षेत्र कहाँ है? गौर कीजिएगा दोस्तों कि आपसे क्या पूछा गया है कि पिग्मी का निवास क्षेत्र कहाँ है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा पिग्मी का निवास क्षेत्र आपका जायरे के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर क्या, जायरे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट है, खाना बदोश जनजाति के लोग सर्वाधिक किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? आपसे बेटा क्या पूछा गया है, खाना बदोश जनजाति के लोग सर्वाधिक किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो आपके ये पाए जाते हैं ऑप्शन नंबर डी, शुष्क क्षेत्र में। खाना बदोश जनजाति के लोग सर्वाधिक पाए जाते हैं शुष्क क्षेत्र में। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए, प्राकृतिक जन, जनसंख्या वृद्धि दर से तात्पर्य है। प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि दर से तात्पर्य है आपका बेटा ऑप्शन नंबर तीन, जन्म दर तथा मृत्यु दर से। आपका प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि दर से तात्पर्य जन्म दर एवं मृत्यु दर से ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए प्रवासन नियमों को बनाने वाला प्रथम विद्वान कौन था? यस दोस्तों, आंसर कीजिएगा कि प्रवासन नियमों को बनाने वाला प्रथम विद्वान कौन था? Option number B L A Cosins, यहाँ पर क्या कोसिन्स का option number B right answer हो जाएगा। प्रवासन नियमों को बनाने वाला प्रथम विद्वान था, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक भूपरिणाम वाला देश है। यस दोस्तों, आंसर कीजिएगा कि सर्वाधिक भूपरिणाम वाला देश कौन सा है, यानी कि आपसे पूछा गया है कि विश्व में सबसे अधिक क्षेत्रफल किस देश का है, तो विश्व में सबसे बड़ा क्षेत्रफल आपका रूस का है ना। रूस का क्षेत्रफल क्या है, सबसे अधिक है आपका बेटा option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए वृष्टि छाया प्रभाव किससे संबंधित है, आपको बेटा इसके बारे में बताना है। वृष्टि छाया प्रभाव किससे संबंधित है, आपको बेटा इसके बारे में बताना है। ऑप्शन नंबर बी पर्वतीय वर्षा से। वृष्टि छाया प्रभाव पर्वतीय वर्षा से रिलेट करता है, option number B right answer हो जाएगा। भारत का सुदूर दक्षिणी बिंदु है, आपसे बेटा क्या पूछा गया है, भारत का सुदूर दक्षिणी बिंदु कौन सा है, आपको बेटा इसके बारे में बताना है। जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि बेटे आपके पास सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन वक्त पहुंच जाए, आपका फ्रेंड्स कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। और साथ ही लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पर भारत का सुदूर दक्षिणी बिंदु है ऑप्शन नंबर तीन इंदिरा पॉइंट पर। इंदिरा पॉइंट पर भारत का सुदूर दक्षिणी बिंदु है आपका बेटा ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। रेड क्लिफ रेखा कौन सी है, आपसे बेटा क्या पूछा गया है, रेड क्लिफ रेखा कौन सी है, तो रेड क्लिफ रेखा है यहाँ पर भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा। भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा को रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है। भारत और चीन के बीच की सीमा को मैकमोहन रेखा के नाम से जानते हैं। दोस्तों याद रखिएगा, भारत और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ और भारत और चीन के बीच में मैकमोहन रेखा स्थित है। नेक्स्ट है आपके लिए भारत का सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र है। भारत का सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र है आपका बेटा राइट आंसर का ऑप्शन नंबर एक धारवाड़ तंत्र। कौन सा तंत्र? धारवाड़ तंत्र भारत का सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए पूर्वी घाट पर्वत का निर्माण किस क्रम की चट्टानों से हुआ? गौर कीजिएगा दोस्तों क्वेश्चन पर कि पूर्वी घाट पर्वत का निर्माण किस क्रम की चट्टानों से हुआ? आपका बेटा ऑप्शन नंबर बी कुड़प्पा। कौन सी? कुड़प्पा करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी फ्रेंड्स याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
गोंडवाना लैंड का टूटना प्रारंभ हुआ था। यस बेटा आंसर कीजिएगा, गोंडवाना लैंड का टूटना प्रारंभ हुआ था ऑप्शन नंबर डी जुरासिक युग से गोंडवाना लैंड का टूटना प्रारंभ हुआ था। आपका बेटा option number D right answer हो जाएगा। आकाश गंगा है एक, आज जी आंसर कीजिएगा कि आकाश गंगा है एक क्या है? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या बी, तारों का विशाल समूह है। आकाश गंगा क्या है? तारों का विशाल समूह है। आपका बेटा option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए नंदा देवी चोटी, नंदा देवी चोटी आपकी बेटा ऑप्शन नंबर बी गढ़वाल हिमालय का भाग है। नंदा देवी चोटी क्या है? गढ़वाल हिमालय का भाग है। आपका बेटा option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए सियाचिन हिमनद कहाँ स्थित है? आपसे बेटा क्या पूछा गया है? सियाचिन हिमनद कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर डी नुब्रा घाटी के उत्तर में क्या है? सियाचिन हिमनद स्थित है। आपका friends option number D Nubra घाटी के उत्तर में सियाचिन हिमनद स्थित है। नेक्स्ट है आपके लिए नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? आपसे बेटा क्या पूछा गया है? ये नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड राज्य के अंदर नेलांग घाटी स्थित है। आपका बेटा option number D Uttarakhand right answer हो जाएगा। भारत में शांत घाटी किस राज्य में है? आपसे क्या पूछा गया है कि भारत में शांत घाटी किस राज्य में है? तो भारत में शांत घाटी केरल राज्य के अंदर स्थित है। आपका बेटा ऑप्शन बी केरल राज्य के अंदर क्या है? शांत घाटी स्थित है। आपका बेटा ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए क्रिगी व्रिगी और नीतिमाणा क्या है? आपसे क्या पूछा गया है? क्रिगी व्रिगी और नीतिमाणा क्या है? तो ये आपके दर्रों के नाम है। क्रिगी विर्गी दर्रा और आपका नीतिमाणा दर्रा है जो आपके फ्रेंड्स किसकी श्रेणी में आते हैं? दर्रों की श्रेणी में आते हैं। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके लिए उत्तराखंड के किस भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं? आपको बेटा इसके बारे में बताना है। क्वेश्चन पर गौर कीजिएगा, आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस हैं जो आपके हर एक कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए ज़रूरी है। कुछ क्वेश्चंस आपके लिए नए हो सकते हैं, तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर घबराने की नहीं बल्कि अपने हौसलों को बुलंद करने की आवश्यकता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड के यहाँ पर तराई में, उत्तराखंड के तराई भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं। Option number B right answer हो जाएगा। भारतीय प्रायद्वीप खालिस्तान तक फैला हुआ है। भारतीय प्रायद्वीप कहाँ तक फैला हुआ है? तो आपका हिंद महासागर तक फैला हुआ है। क्या भारतीय प्रायद्वीप? Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है झुमरी तलैया और मंदार घाटियाँ पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? झुमरी तलैया और मंदार पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? तो झुमरी तलैया और मंदार पहाड़ियाँ स्थित हैं आपकी फ्रेंड्स झारखंड में। कहाँ पर स्थित हैं? झारखंड में स्थित हैं। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक झारखंड राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन है आपके लिए सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है। यस बेटे आंसर कीजिएगा कि सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है, किसके कारण से होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है ऑप्शन नंबर आपका एक, लहरों से, ठीक है ना। सर्वाधिक तटीय अपरदन किसकी वजह से होता है? लहरों की वजह से होता है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके लिए दीव एक द्वीप है। दीव एक द्वीप है। आपका फ्रेंड्स किससे हटकर एक द्वीप है? तो दीव एक द्वीप है जो गुजरात से हटकर है। किससे हटकर है? गुजरात से हटकर है। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन, गुजरात से हटकर दीव एक क्या है? द्वीप है। नेक्स्ट वन है आपके लिए, आपसे पूछा गया है सोन नदी एक उदाहरण है। जी हाँ दोस्तों बताइएगा, सोन नदी एक उदाहरण है किसका? अध्यारोपित अपवाह का। सोन एक उदाहरण है किसका? अध्यारोपित अपवाह का। आपका बेटा ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि को कहते हैं। दोस्तों आंसर कीजिएगा कि दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि को कहते हैं। दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि को कहा जाता है आपका दोआब। क्या कहते हैं? दोआब कहते हैं किसको? दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि को। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन दोआब राइट आंसर हो जाएगा। यमुना नदी का उद्गम स्थल है। जी हाँ दोस्तों बताइएगा फटाफट से कि यमुना नदी का उद्गम स्थल है, तो यमुना नदी का उद्गम स्थल है आपका फ्रेंड्स क्या? यहाँ पर फ्रेंड्स आपका बंदरपूछ। बंदरपूछ क्या है? यमुना नदी का उद्गम स्थल है और इसे कालंदी के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी बंदरपूछ आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेशन, कैसा लगा आपको सेशन फटाफट से कमेंट कर दीजिए। जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि फ्रेंड्स आपके पास प्रत्येक दिन की सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आपका फ्रेंड्स कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine five one eight one five one four one four. Y S P live class search करके आप दोस्तों क्लास में आ जाया करें। Thank you love you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।